पुलिस पबलिक एसोशेशन हमिरपूर की एहम बैटिक नगर परश्रत दबागर में आयोचित की गई जिसमें एसपी हमिरपूर कार्थिके गोकुल चंद्री नए शिरकत की इस अफसर पर एसोशेशन की आगामी दिनों के लिए रूप रेखा तयार की गई जानकारी देते हुए प्रेस सचीब जस्बीर कुमार ने बताया की बैटिक में पीपीए के द्वारा आगामी दिनों में पुलिस के साथ मिलकर किये जाने वाले कामों को लेकर चर्चा की गई तो शेहर में लगाएगे सीजी टीवी कैमेरी के साथ नई कैमरे लगाने के लिए भी योजना बनाई गई इसके साथ ही बैटिक में या तयात वेवस्तता को लेकर लोगों को पेशार ही समस्याओं पर भी चर्चा की गई बैटेक में शहर में दुकानदारों के द्वारा लगाएगे सीजी टीवी कैमरों के रखरखाब के साथ सही डंग से देखवाल करने के लिए जागरू किया गया बैटेक में नेरने लिया गया कि अगामी दिनों में पुलिस और पीपीए के सदस्यों के साथ फ्रेंडली मैश का आयोजिन भी करेगा ताकि पुलिस जबानों को तनाव से मुक्त किया जा सके इस अबसर पर बैटेक में पीपीए देक्ष रमेश जन्द महास अचीब राजीपुरी कोशा देक्ष मुनिश पुरी सदस्य अमुना वर्मा नेक राम जिस्वन सिंग अश्मिनी जगोता एसाई इंडिस जिंग इत्यारी मौशूद रहे बैट कर जिल्ला में पोलिस प्रशासन का सुधार करने के लिए और जनता की सेवा में और इंप्रूब्मेंट लाने के लिए क्या-क्या कदम ले सकते हैं उसके बारे में हमने चर्चा किया तो हमने यही निरने लिया है कि पूरे जिल्ले में जो भी CCTV कैमरा होंगे उनको पूरे तरह से हम मैपिंग करेंगे मैपिंग करके हम देखेंगे कि इसमें कितने कैमरा चल रहे हैं कितने नहीं चल रहे हैं तो अगर नहीं चल रहे हैं तो concerned जो दुकानदार है या जो भी कैमरा के owner है तो उनसे एक बार बात करेंगे, उनको educate करेंगे, awareness बढ़ाएंगे और उनको बताएंगे कि कैमरा का importance क्या है उसके हिसाब से हम उस कैमरा को change करने की कोशिश करेंगे या हम उसका maintenance करवाने की लोकल पब्लिक के साथ cricket match का भी organize करेंगे ताकि पॉलिस और पब्लिक के साथ एक अच्छा cooperation रहे इसमें मैं यह भी कहना चाता हूं कि मीडिया का जो भी टीम है उनके साथ भी हम एक match करने का भी एक हमने लिजने लिया है तो आप सब के सहीव के साथ मेरा यही मानना है कि जि झाल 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 झाल